मेरे प्यारे साथियों, सबको प्यार भरा नमस्कार स्वीकार हो। आज मैं आप लोग को एक धार्मिक प्रसंग सुनाने आ रही हूँ। भाई, माँ तो वही जो हर प्रकार की शिक्षा दे, केवल पढ़ाई तक ही सीमित ना रखे, बच्चों का आचरण भी अच्छा बनाए। तो आज मैं आप लोग को एक धार्मिक प्रसंग सुना रही हूँ। एक बार तुलसीदास जी से किसी ने पूछा कि कभी कभी भक्ति करने का मन नहीं करता, मन नहीं करता कि पूजा पाठ करो, नमाज़ पढ़ो, इबादत करो भगवान की, अल्लाह का, का शुक्रिया अदा करो, इच्छा नहीं होती। तो क्या ऐसे में भी नाम जपने के लिए बैठ जाते हैं, ज़बरदस्ती पूजा करते हैं? माँ ने कहा नहीं उठो, नमाज़ का समय हो गया, वज़ू करो और अल्लाह को याद करो। हम भी क्या कहें, अरे कुछ तो पूजा पाठ कर लिया करो। बच्चों को शिक्षा देते हैं कि भाई ईश्वर का नाम जपो, तो बच्चे क्या कहते हैं, इच्छा नहीं होती तो भी मन मार के बैठ जाते हैं। हमारे साथ भी ऐसा होता है कई बार कि नहीं मन करता। तो किसी ने उनसे पूछा तुलसीदास जी से कि कभी कभी भक्ति करने का मन नहीं करता, फिर भी नाम जपने के लिए बैठ जाते हैं, क्या उसका भी कोई फल मिलता है, कुछ उससे लाभ है? तो तुलसीदास जी ने मुस्कुरा कर कहा, तुलसी मेरे राम को, तुलसी मेरे राम को रीझ भजो या खींच, भूमि जामे सभी उल्टा सीधा बीज। क्या कहा कि तुलसी मेरे राम को खींच भजो या रीझ, कि भगवान कहते हैं, तुलसीदास जी कहते हैं कि भगवान का नाम चाहे गुस्से में लो या प्यार से लो, किसी भी तरीके से लो, चाहे उन्हें रिझा करके या नाराज होकर के, भूमि पड़ा जामे सभी उल्टा सीधा बीज। इस ज़मीन पर चाहे जैसा बीज डाल दो, उल्टा डालो सीधा डालो, लेकिन उसमें से फूल फल तो निकलेंगे ही, बीज जो है अपना रंग रूप दिखाएगा ही, पेड़ पौधा तैयार होगा ही। तो कहते उसी तरह कि भूमि में जब बीज बोते हैं तो हम ये नहीं देखते कि बीज उल्टे पड़े हैं या सीधे, और फिर भी कालांतर में फसल तैयार हो जाती है, पेड़ पौधे निकल आते हैं। इसी प्रकार नाम सुमिरन कैसे भी किया जाए, उस सुमिरन का फल अवश्य मिलता है। कहते मेरे राम सब पर ऐसी कृपा बनाए रखना, जो राह सही हो उसी पर चलाए रखना। हमें बड़ा अच्छा लगता है। कहते हैं, हमने इनकी बात सुनी, उसमें कहते हैं कि मेरे अल्लाह बुराई से बचाना मुझको, जो राह नेक हो उसी राह पे चलाना मुझको। कि मेरे भगवान हर बुराई से मुझे बचा लेना और जो रास्ता सही हो उसी रास्ते पर चलाते रहना। तो भाई मैं तो देखो ईश्वर की वंदना करती प्रतिदिन, मेरा तो नियम है।
सुबह शाम दोनों समय। और मैं आप लोगों से भी यही कहूँगी कि आप लोग भी ईश्वर की आराधना किया करें, चाहे उसे अल्लाह कहे, वाहेगुरु कहे, जीसस कहे, किसी भी नाम से पुकारें, लेकिन उस परमात्मा को याद करते रहो। कहते जातन दियो ताई बिसरायो, ऐसो नोन हरामी, मोसो कुटिल खल स्वामी। जिस ईश्वर ने हमें ये शरीर दिया, रहने के लिए घर दिया, इतने प्यारे माँ बाप दिए, बहन भाई दिए, दोस्त दिए, उस ईश्वर का शुक्रिया अदा तो करना ही चाहिए। अच्छा भाई, मैं अपनी वाणी को अब विराम देती हूँ। सबको टाटा बाय बाय।